नमश्कार, कई बार हम सोचते हैं कि बिना लस्टन और प्याज की सबजी बनाई जाए, जिसकों कि हम किसी भी वरत में या फिर कोई ऐसा फंक्शन हो जिसमें पूजा पाठ हो रही हो, यूज कर सकें और परोज सकें दूसरों के सामने. तो इसी तरह का मटर पनीर आजम बना रहे हैं बिना लस्टन और प्याज के, जो की बहुत ही बहतरीन लगेगा और इसको खाने के बाद आप लस्टन और प्याज वाला मटर पनीर बनाना बंद कर देंगे. तो चलिए शुरू करते हैं, यहापर देर चम्मच मैंने बेसन लिया है और कुछ मसाले हैं जिनमें की हमने एक टेबल स्पून लिया है सबजी मसाला, दो टेबल स्पून लिया है धनिया पाउडर, एक टेबल स्पून लिया है लालमिर्ष पाउडर और साथ ही एक चम्मच लिया है या पर हमने गरम मसाला सबी चीज़ों को हम दhi में डाल कर अच्छे से मिला गें देही हमें उतनी यूज करनी है जितने में ये मसाले घुल जाएं तो 6 या 7 टेबल स्टूण दhi में ये मसाले अच्छे से घुल जाएंगे और दही गाडह नहीं है पतला दही है दही से इसका टेक्चर बदल जाता है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है आप एक बार से ज़रूर ट्राइ कीजेगा इस तरह के मटर पनीर को एक दो मिनिट चलाते हुए अच्छी तरह से मसालो को दही में फैट लेंगे जब तक कि इनमें अच्छा सा कलर नहीं आ जाता और इसको रख देते हैं साइड में क्योंकि हमने इसे फैट लिया है अच्छी तरह से अब यहां पर आगे का प्रॉसेस करते हैं तो मैंने काजू दो कि लिए थे जिनको की आदा घंटा पहले ही पानी में भिगो कर रख दिया था चार से पांच टेबल स्पून टुकड़ा काजु है और यहां पर आधी किलो मैंने लिए हैं टमाटर क्योंकि आधा किलो पनीर बना रहे हैं और आधी किलो टमाटर लिए हैं हमने और तीन और साथ में पानी भी एड़ करेंगे क्योंकि काजू है तो उसकी ग्रेवी बनाने के लिए पानी हमें ग्रेवी में डालना ही होता है क्राइंड करने के लिए इससे बहुत अच्छा टेस्ट आता है और साथ ही जो ग्रेवी है हमारी वो थोड़ी सी थिक हो जाती है बहुत अच्छी लगती है और उसका टेक्चर बिल्कुल बट्री आता है इनको टाल लेते एक जार में यहाँ पर लिया है हमने 500 ग्राम फ्रश मटर के दाने सर्दिया है तो इसलिए फ्रश मटर आई हुई है आप फ्रोजन मटर का भी इस्तमाल कर सकते हैं और इनको मैं बॉयल करूंगी और साथ ही आधा किलो पनील लिया है जितनी मैं सबजी यहाँ पर बना रही हूँ परिवार के साथ से आठ सदस्यों के लिए प्रियाब्त है कुछ खड़े मसाले हैं एक चम्बच लिया है जीरा दो हरी इलाईची खोल कर ली है चार पांच लॉंग ली है और दो इंच लंबा यहाँ पर दालचीनी का टुकड़ा दो ली है बड़ी इलाईची और साथी दस से बारा ली है काली मिर्च एक टेजपत्ता भी लिया है और आधा कप यहाँ पर हरे धनीय को दोने के बाद मैंने बारीगाट लिया है हरे धनीय को आप टंठल समीत बारीग काटिएगा बहुत अच्छा टेस्ट आता है एक चमच कसूरी मेथी लिया है यहाँ पर हमने तो सभी चीजों को मिक्सी जार में डाल लेते हैं काजू, टमाटर, हरी मिर्च और साथी अधरक इसका हम बारीक पेस्ट बना लेते हैं देखे बारीक पेस्ट बनकर तयार है साइड में रख देते हैं इसको थोड़ा सा धुआ निकल गया है तब एड करा है एक चमचा भर कर देशी घी अब यहाँ पर गी और तेल को अच्छे से गरम हो जाने देते हैं तो यहाँ पर एड करें हैं मैंने खड़े मसाले जो की अभी लिये थे सारे मसाले वो सब डाल दिये हैं इसके अंदर मसाले च्छे से चटक जाएंगे तब हम इसके अंदर थोड़ा सा एक चमच धनिया पाउडर और एक चमच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एड करेंगे इससे बहुत अच्छा कलर आता है सबजी में अब फटाफट से डाल देते हैं यहाँ पर हम जो हमने पेस्ट बनाया था काजू टमाटर और हरी मिर्च साथ ही अदरक का सारा पेस्ट एड कर देते हैं और इस पेस्ट को हम थोड़ा सा दो या तीन मिर्ट लगातार चलाते हुए पकाएंगे इसको भून लेंगे अच्छे से हम बहुत जल्दी बन कर त्यार हो जाती है सबजी ऐसा कुछ नहीं है कि इसमें बहुत टाइम लगेगा मुझे थोड़ी जादा क्वाइंटेटी में सबजी बनानी पड़ रही है आप थोड़ी कम बनाएंगे तो और भी जल्दी बन कर तयार हो जाएगी देखे कितना अच्छा कलर आया है क्योंकि हमने कश्मीरी लाल मिर्च एड़ कर आया है आपर तली में काजू की वज़े से ये ग्रेवी बहुत जल्दी चिपकती है इसलिए आप जब इसे चलाएं तो ध्यान रखें कि तली से अच्छी तरह से इसको हटाते हुए चलाना है नहीं तो ये बहुत जल्दी चिपक जाती है अब 2-3 मिनिट के अंदर ही इसमें बबल्स आने शुरू जाते हैं हमारे उपर छीटे पढ़ने लग जाते हैं तो यहाँ पर एड़ कर दिया है हमने जो दही के अंदर मसालों को डाला था वो पेस्ट और लगातार चलाते हुए जब तक इसको पकाएंगे जब तक कि इसमे कर और तीन से Чार मिनिट के अंदर ही भून कर बिलकुल तयार हो जाता है इस तरीके से तली को छोड़ देता है मसाला मसाला अच्छा से भून कर तयार है बिलकुल पूरी तरह बूनμέ चुका है तो यहाँपर मैं दो गलास पानी एड़ कर रही हूँ मैंने जार को और सभी ब करते हैं तो यह अपने आप भी गाड़ी होती चली जाती है स्टार्टिंग में ज्यादा पतली ना रखें अगर आपको गाड़ी लगे तो आप बाद में भी पानी एड़ कर सकते हैं देखते हैं इसमें बॉइल आने के बाद इसके कंसेंसी यहां पर इसमें अच्छा सब ग्रेवी में और उदर हमारे मतर में भी दो सीटियां आ चुकी है तो उसका भी हम कुकर खोल लेते हैं लेकिन इसको हम ढखकर पकाएंगे तीन से चार मिनट के लिए ठक देते हैं इस ग्रेवी को हम आज को कर देते हैं बिल्कुल स्लो तेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नम पकड तयार हैं इनको एक छलनी में निकाल लेते हैं चान लिए हमने मटर देखें से सॉफ्ट हो गए हैं मटर तो इनको हमें पकाने की जुरत नहीं पड़ेगी ग्रेवी में और ग्रेवी भी हमारी बहुत अच्छी सी हो गई है ना जादा गाड़ी है ना पतली है और कि अधुक भी आड़ गरेंगे इस तरीके से आप पनीर बनाएगे तो बनाना बहुत आसान होता है और बहुत ही अच्छा पनियर बनता है किसी होटल या रेस्टोरेंट से तो लाग गुना अच्छा बनता है ज हमने इसमें किस तरह की चीज़ें यूज करी हैं बिल्कुल फ्रेश चीज़ें डाली हैं सब हमारा पनीर बहुत अच्छा बनता है तली से इसको हटाते हुए अच्छे से चला लीजे बहुत अच्छा पनीर बनकर तयार हुआ है अब इसमें हम यहाँ पर डालेंगे आधा का जिससे की इसका टेस्ट बहुत जादा बढ़ जाएगा फ्रश क्रीम मैंने वह इस्तमाल करी है जो कि हमारे गर में दूद आता है उसके उपर से जो हम मलाई उतारते हैं आप जाहें तो बाजार की कोई भी क्रीम यूज कर सकते हैं इसके उपर यहाँ पर डाल देते हैं हम भी झिल होता है बहुत अच्छा टेस्ट आता है इससे बी और देखने भी बहुत अच्छा लगता है मारा पनीर तो थोड़ा सा इसको mix कर देते हैं और cream डालने के बाद जब वो cream घुल जाए इसमें तुरंथ हमें gas बंद कर देनी है इसलिए मैंने धनियापत्ती भी पहले ही add करी है यहाँ पर और हमें यहाँ पर gas अब नहीं चला के रखनी तो जैसे ही हम इसको डालेंगे हलका सा इसको घूल लेंगे और उसके बाद तुरंथ हम कर देंगे gas बंद पनीर और सभी चीज़ें डालने के बाद हमें gas को सिर्फ एक या दो मिंट ही चलाना है उससे जादा ना चलाएं नहीं तो जो पनीर के cubes हैं वो हो जाते हैं hard, soft नहीं रह पाते अगर आप जादा gas चलाएंगे तो वो hard हो जाएंगे और पनीर हमारा अच्छा नहीं बनेगा तो यहाँ पर मलाई पूरी तरह से घुल चुकी है देखिए मलाई के घुल जाने के बाद यहाँ पर कर दीजे gas बंद और gas बंद करने के बाद आप इसे 5 या 7 मिंट के लिए ढख दीजे उसके बाद सर्फ कीजेगा इस gravy का texture बदल जाता है पनीर का स्वाद बढ़ जाता है ऐसा करने से लीजिए हमारी बिना लसुन और प्याज की मटर पनीर की सबजी बनकर बिलकुल तयार है आप इसे भंडारे में बनाईए पूजा में बनाईए कभी भी बनाईए ये बहुत ही बहतरी लगती है बहुत soft हमारा पनीर है हम इसे दबा कर दिखा रहे हैं एकदम fluffy सा पनीर है बहुत अच्छा बना है तो आप इस पनीर की सबजी को बनाईए खाईए और अपने अनुभाव मेरे साथ जरूर शेर कीजे और अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेर कीजे अगर आपको मेरी recipes पसंद आती हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल भी ना भूले